दिल्ली में 9 और 10 सितंबर 2023 को हुए G20 समिलन की सफलता पर मोधी सरकार से 10 सवाल सवाल नमबर 1 सभी G20 देशों के परतिनिदियों को महात्मा गान्धी की समाधी राजगाट ले जाया गया घुमाने के लिए क्या सवारकर और गोड़से की समाधी पर इन्हें नहीं ले जाना चाहिए था या फिर अटल विहारी बाजपेई की समाधी पर इन परतिनिदियों को नहीं ले जाना चाहिए था देश में गोड़से और विदेश में गान्धी ये कैसी विचार दारा है सवाल संख्याद 2 दिल्ली में हुआ G20 का ये सम्मेलन अब तक हुए G20 के सभी सम्मेलनों में से एक मात्र सम्मेलन है जिसमें मेजबानी करने वाले देश के मुखिया यानि कि भारत के परधान मंतरी मोदी जी ने एक भी प्रेस कॉन्फरेंस नहीं किया अमरीका समेथ कई अनित की देशों के अखवारों में इस बात के लिए भारत की आलोचना हुई है क्या यह भारत के लिए सर्मनाग नहीं है और इसकी जिम्मेदारी किसकी बनती है सवाल नंबर 3 भारत के परधान मंतरी मोदी जी के नेम प्लेट पर भारत लिखा हुआ था दिल्ली के सम्मिलन के लिए जारी किये गे लोगों में कमल और हरे रंका भगवा रंका इस्तमाल किया गया है जो भाजपा का परतीक भी है क्या G20 सम्मेलन भाजपा का सम्मेलन था या फिर अंतराष्टिय सम्मेलन था जिसमें राष्टिय पहचान और राष्टिय परतीक, राष्टिय जंडा, तिरंगा का इस्तमाल होना चाहिए था सम्मेलन के रातरी भोज में सोने चांदी के बरतन में भोजन परोसना क्या लोकतंदर की निसानी है या फिर सद्दाम हुसेन जैसे तानासा के निसानी है जिसकी कुरसी में भी सोने और चांदी जड़े हुए थे अगर खाने के बरतन पर असोग चिन हो सकता है तो खाने के टेबल पर क्या टेबल के कवर की रूप में समान कपड़े की जगा तिरंगा का भी इस्तमाल किया जा सकता था सवाल संख्या 6 दिल्ली में मेहमानों के स्वागत के लिए लॉक्डाउन जैसा महाल बना दिया गया पूरे दिल्ली में इससे पहले भी अटल विहारी बाजपेई जी की सरकार के दौरान साल 1999 में भारत को G20 सम्मेलन का चेर्मेंशिप मिला था, लेकिन उस समय इस तरह का कोई हल्ल हो हल्ला नहीं किया गया था, इसके अलावा भारत को विश्व बैंक का भी चेर्मेंशिप मिला था उसी समय. सवाल संख्या साथ, इसके पहले कई देशों में G20 सम्मेलन हुआ और उस सम्मेलन के दौरान आम जनता ने विरोध परदसन भी किया, आम जनता को विरोध करने का अधिकार दिया गया, उन्हें इजाज़त दी गई उन देशों में, और भारत में आम जनता को घर से तक नहीं निकलने दिया गया दिल्ली में, 2009 में लंदन में हुए G20 सम्मेलन के दौरान हुए विरोध परदसन में एक व्यक्ति की मृत्यू तक हो गई थी, और कनाडा में 2010 में हुए G20 के सम्मेलन के दौरान लोगों ने पुलिस के वाहनों तक को जला दिया परदसन के दौरान, इसी घर से निकलने पर पावंदी नहीं लगाया था, लोगडाउन जैसा सिच्वेशन नहीं पैदा किया गया था, जैसा कि इस बार दिल्ली में हुआ है, दिल्ली के G20 सम्मेलन के दौरान, सवाल संख्या आठ, इस कारिक्रम की सुरक्षा में एक लाग तीस हजार सुरक्षा बल दोनों देशों ने दिल्ली में हुए सम्मेलन में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया, क्या यह भारत सरकार की विदेश निती की विफलता नहीं है, कि दुनिया का दो महत्पूर्ण देश, जो इस सम्मेलन का हिस्सा होना चाहिए था, वो वीडियो कॉन्फरेंस के जरिये भी ह इस्सा लेने से इंकार कर दिया। आप से हर महत्पूर्ण मुद्दे पर दस सवालों की या सिरीज के तहत वीडियो जारी किया जाएगा। न्यूज हंटर्स के द्वारा बने रहिए न्यूज हंटर्स के साथ। नमस्कार।